अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? आज हम बात करेंगे MELTING POINT and BOILING POINT की टॉपिक का। अ, तो हम पीरियडिक टेबल में पढ़ेंगे MELTING POINT and BOILING POINT। हम ट्रेंडिंग पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे कि भाई ग्रुप में ऊपर से नीचे आते हैं क्या होता है, एंड लेफ्ट राइट जाते हैं तो क्या होता है, and top to bottom and left right, ये दोनों हम पढ़ेंगे और हम एक एक करके पढ़ेंगे, group 1, group 2, period 2, period 3 वगैरह वगैरह, ये सारे के सारे हम पढ़ेंगे। तो हम आते हैं जनाब MELTING POINT and BOILING POINT की बात करेंगे। अच्छा, हम, अ, बात कर रहे थे जनाब MELTING POINT and BOILING POINT के बारे में, and we will discuss it in detail today, और आई एम श्योर कि आपको मज़ा आएगा इस लेक्चर को सुनते हुए। अच्छा, सबसे पहली बात जनाब आते हैं MELTING POINT। तो MELTING POINT क्या होता है, and you all know what MELTING POINT is, लेकिन हम थोड़ा सा इसको दोबारा दोबारा करते हैं। MELTING POINT डिटेल में, अ, ये पढ़ने के लिए आप हमारे फर्स्ट ईयर के लेक्चर्स को देख सकते हैं। अ, फर्स्ट ईयर में आप जाएंगे तो MELTING POINT को आपको कई जगह मिल जाएगा, and we discuss about the MELTING POINT and BOILING POINT। ये दो बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, and we will discuss all these things. Okay, MELTING POINT and दूसरा है उसको कहते हैं BOILING POINT। ये दो चीज़ें हम आज डिस्कस करेंगे, यानी दो पॉइंट्स जो हैं BOILING POINT, इन दो को हम डिटेल में आज डिस्कस करेंगे। ओके जनाब, <clears throat> MELTING POINT, मेल्ट करना, हम किस चीज़ को मेल्ट करते हैं, तो हम थोड़े से आसान अल्फाज में इनको बात करेंगे, रादर देन कि हम ज़्यादा इंग्लिश केमिस्ट्री और वो उसकी बात करें। तो शुरू में हम ये करेंगे कि शुरू में हम चीज़ों को आसान अल्फाज में इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, बहुत बहुत आसान अल्फाज में हम कोशिश करेंगे भाई इतनी आसान अल्फाज में हो कि आपके लिए कोई मसला ना हो, ठीक है, और फिर जाके हम मुश्किल की तरफ जाएंगे। एनीवेज, हम थोड़ी सी बेसिक लेवल पे आते हैं। तो उससे पहले कि भाई अगर आप बेसिक लेवल पे जाते हैं उससे पहले दो बातें आपको याद रखनी है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो बेसिक्स हैं वो बहुत ही स्ट्रांग हो और इतनी स्ट्रांग हो कि जब आप ये पढ़ते हैं तो आपको मसला ना हो, उसके लिए आपको कॉलेज केमिस्ट्री ये जो है बाय अली सीरीज़ बुक्स ये आपने देखनी है। ये बुक पढ़ें आप एक एक करके, एक एक चीज़ पढ़ें। और अगर आप कहते हैं नहीं मैंने MDCAT के लेक्चर्स फॉलो करने हैं ये वाले, उसके लिए आपको MDCAT के लिए स्पेसिफिकली फिर आपको ये वाली किताब रखनी है। हमने ये क्या है कि ये दोनों किताबों को सिंक्रोनाइज किया है कि फॉर एग्जांपल आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में कॉलेज केमिस्ट्री पढ़ते हैं या MDCAT या कोई भी एंट्री टेस्ट देते हैं और आप कॉलेज केमिस्ट्री पढ़ते हैं, उसके साथ आप ये करते हैं ये MDCAT और ये हमारा लेक्चर जो है केमिस्ट्री में पॉकेट और लेक्चर देखते हैं, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको केमिस्ट्री के अंदर कोई मसला नहीं होगा, क्योंकि सारी बेसिक्स और सब कुछ आपकी स्ट्रांग हो जाएगी। एनीवेज, साथ में कहवा पीऊंगा। और MELTING POINT की हम बात करें, मेल्ट हम किस चीज़ को करते हैं, सबसे पहली चीज़ है मेल्ट हम कहते हैं भाई कोई सॉलिड चीज़ है जाके उसको लिक्विड में कन्वर्ट करो। मेल्ट हम किसे कहते हैं? हम कहते हैं कि यार कोई सॉलिड है, कुछ भी सॉलिड है और उस सॉलिड को कन्वर्ट करो किसमें, लिक्विड में। तो जब हम सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं इसको हम कहते हैं मेल्टिंग। इसको क्या कहते हैं? This is called melting, इसको मेल्टिंग कहते हैं। अच्छा, मेल्टिंग किसे कहते हैं? हमने कहा भाई सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने को मेल्टिंग कहते हैं। इसका मतलब ये है कि जो MELTING POINT है ये डिपेंड करता है इस सॉलिड पर। ये क्या करता है? Depends upon, depends upon the strength of the solid, strength of the solid. देखो सॉलिड के बीच में जो स्ट्रेंथ है अगर वो ज्यादा है इसका मतलब MELTING POINT ज्यादा होगा, अगर ये स्ट्रेंथ कम है इसका मतलब MELTING POINT कम होगा। सिंपल है, इतना मुश्किल नहीं है। सॉलिड ले, सॉलिड अगर स्ट्रांग है, सख्त है, स्ट्रांग है, जो बॉन्ड है वो स्ट्रांग है, MELTING POINT ज्यादा होगा। अगर नहीं वो वीक है तो MELTING POINT कम होगा। ये इसी पॉइंट को लेके हमने एक्सप्लेन करना है क्या, ये पूरा टॉपिक है, ठीक है। हम क्या कहेंगे कि अगर क्या, कि अगर ऐसा है कहीं कि अगर स्ट्रेंथ ज्यादा है, हम ये कहते हैं क्या है, स्ट्रेंथ ऑफ द सॉलिड। तो हमने कहा स्ट्रेंथ ऑफ द सॉलिड अगर ज्यादा है तो MELTING POINT क्या होगा, स्ट्रेंथ ऑफ द सॉलिड अगर ज्यादा है इसका मतलब MELTING POINT ज्यादा होगा, उसका BOILING POINT भी ज्यादा होगा। क्योंकि सबसे पहले आपने सॉलिड को जब आप हीट देते हैं, ये सॉलिड है और इसको आप हीट देते हैं, हीट, तो हीट देने के बाद ये जाके लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। तो जब ये लिक्विड में कन्वर्ट होता है इसको हम कहते हैं क्या, इसको हम कहते हैं मेल्टिंग। ये क्या होता है, मेल्टिंग। और जो हीट चाहिए, जो टेम्परेचर चाहिए, उसको हम कहते हैं MELTING POINT। दूसरा, इस लिक्विड को हम कन्वर्ट करें अगर गैस में, लिक्विड को अगर कन्वर्ट, लिक्विड को कन्वर्ट करें, अच्छा कभी-कभी सॉलिड भी डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट होता है और इसको कहते हैं सब्लिमेशन, सब्लिमेशन, ठीक है। तो इसकी हम बात नहीं करेंगे, हम इसकी बात करेंगे, ये वाला। हाँ, अच्छा, हम इसको क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं जब लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करते हैं इसको कहते हैं <coughs> सॉरी, इसको हम कहते हैं बॉइलिंग, बॉइलिंग, बॉइलिंग कहते हैं। समझ आ रही बात? तो दो चीजें हमने पढ़ी है कि भाई इन दोनों में क्या फर्क है। हमने पढ़ा कि भाई फर्क ये है कि अगर किसी चीज को, सॉलिड को हम कन्वर्ट करें लिक्विड में, so then it is called, then it is called melting. लेकिन लिक्विड को हम गैस में कन्वर्ट करें then it is called boiling. अच्छा, डेफिनेशन हम पढ़ते हैं बॉइलिंग, BOILING POINT का डेफिनेशन, वो थोड़ा सा, थोड़ा सा वो अल्फाज चेंज है, तो वो मैं आपको समझाता हूँ। BOILING POINT, देखो एक बात याद रखना, जब हम लिक्विड की प्रॉपर्टी पढ़ते हैं ना, लिक्विड की प्रॉपर्टी, किसी लिक्विड की प्रॉपर्टी मालूम करने के लिए आपको उसका वेपर प्रेशर का जानना जरूरी है। For example if you know about the vapour pressure, मतलब प्रेशर, गैस के लिए प्रेशर और लिक्विड्स के लिए भी प्रेशर, लेकिन लिक्विड का प्रेशर जो होता है वो वेपर्स का होता है, तो उसको हम कहते हैं वेपर प्रेशर। समझिए मेरी बात कि नहीं? तो इसलिए हम कहते हैं ये जो आपने कोई कंटेनर लिया, फॉर एग्जांपल कोई भी कंटेनर है और इसके अंदर आपने लिक्विड लिया, देखो ये लिक्विड मॉलिक्यूल है, ये लिक्विड मॉलिक्यूल अब <coughs> हीट देते हैं, हीट देने के बाद इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं ना बिल्कुल टॉप पे, मैं इधर बनाऊंगा ऐसे, ये जो टॉप पे मॉलिक्यूल्स हैं ये मॉलिक्यूल्स ऊपर जाएंगे, लेकिन ऊपर जाने, जाने से रोकने के लिए इसके ऊपर एक प्रेशर होता है और उसको हम कहते हैं एक्सटर्नल प्रेशर। क्या कहते हैं? एक्सटर्नल प्रेशर। एक्सटर्नल प्रेशर या इसको हम एक और नाम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या कहते हैं? A T M O S P H E R I C, और उसको कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर ज़्यादा है इसका मतलब BOILING POINT ज़्यादा होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है, BOILING POINT कम होगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम डिफरेंट जगहों में जाएंगे BOILING POINT डिफरेंट होगा। ऐसा है फॉर एग्जाम्पल हम सतह समंदर पे हैं, वहां पर प्रेशर मैक्सिमम होता है, लेकिन ऊपर चढ़ेंगे, पहाड़ पे ऊपर चढ़ेंगे तो BOILING POINT क्या होगा? कम होगा, क्योंकि जो एक्सटर्नल प्रेशर होता है वो कम हो जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि BOILING POINT के लिए हम जो लिखते हैं हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि when the vapour pressure, ये एक आपको एक्सप्लेन करना था इस, क्योंकि डेफिनेशन में डायरेक्ट लिखता तो आप कंफ्यूज होते, तो हम कहते हैं when the vapour pressure, when the vapour pressure becomes equal to, becomes equal to the external pressure। हम क्या कहते हैं? External pressure. अच्छा, यहाँ पर BOILING POINT की डेफिनेशन की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि हम जब ये लिखते हैं हम एक्सटर्नल प्रेशर की ही बात करते हैं। हम क्या कहते हैं? हम ये कहते हैं कि when the vapour pressure of the liquid becomes equal to the external pressure, हम ये बात करते हैं। एनीवेज, ये तो था इसका मेन कंसेप्ट जो आपको I am sure कि आपको समझ आया होगा, और आपको, आपको पता है कि भाई इसी कंसेप्ट को लेके हम आगे ये सारे एक्सप्लेन करेंगे। अच्छा, आपके लिए गुड न्यूज़ है भाई, Ali coaching academy dot com ये वेबसाइट पे आप जाएंगे and what you have to do is कि यहाँ पर ये सारे लेक्चर्स, डेटा, फ्री डेटा बहुत कुछ आपको मिलेगा। तो you have to follow Ali coaching academy dot com. Anyways, हम आते हैं Ali coaching academy dot com तो हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि दो चीज़ें हमने पढ़ी है कि MELTING POINT and BOILING POINT। तो MELTING POINT हमने कहा कि जब किसी सॉलिड की स्ट्रेंथ को देखते हैं तो उसको हम कहते हैं मेल्टिंग।
और लिक्विड के स्ट्रेंथ को लेके हम उसको कहते हैं बॉइलिंग। इसका मतलब ये हुआ कि BOILING POINT दो चीज़ों पे डिपेंड करेगा, BOILING POINT दो चीज़ों पे, और MELTING POINT भी दो चीज़ों पे डिपेंड करेगा। लेकिन BOILING POINT की हम पहली बात करते हैं। BOILING POINT के लिए दो चीज़ें ज़रूरी हैं। BOILING POINT, ये बीपी हम लिख सकते हैं डायरेक्ट, ये पी मैंने लिखा ना कि आपको याद हो। इसका मतलब ये दो चीज़ों पे डिपेंड करेगा। वो क्या है दो चीज़ें? वो दो चीज़ें हैं। नंबर वन, मैंने आपको कहा ये डिपेंड करेगा एक्सटर्नल प्रेशर पे। ये मैंने अभी आपको बताया कि अगर ऊपर प्रेशर जितना ज़्यादा होगा, प्रेशर एक्सटर्नल प्रेशर पर, तो ऊपर का प्रेशर जितना ज़्यादा होगा BOILING POINT उतना ज़्यादा होगा। दूसरा क्या है? Strength of the bond, strength या स्ट्रेंथ ऑफ, इसको हम या आईएमएफ भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? सिंपल हम इसको कहते हैं आईएमएफ, आईएमएफ, ये आईएमएफ है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। तो भाई ये जो हम बात कर रहे हैं ना, ये इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस की बात कर रहे हैं। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जितनी ज़्यादा स्ट्रांग होगी, इसका मतलब BOILING POINT जितना ज़्यादा होगा या MELTING POINT भी उतना ही ज़्यादा होगा। एनीवेज, हम बात कर रहे थे जनाब कि डिपेंड करता है दो चीज़ों पे, और वो जो दो चीज़ें हैं हम लेते हैं, ये कि हमने कहा स्ट्रेंथ ऑफ द, uh, सॉलिड या लिक्विड, और दूसरा क्या है उनका है एक्सटर्नल प्रेशर। अच्छा, ये क्या है? IMF, BOILING POINT, MELTING POINT दोनों में कॉमन है। यहाँ पर हम बात करते हैं भाई कि मेल्टिंग के लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। MELTING POINT के लिए, MELTING POINT के लिए क्या चीज़ है जिसकी वजह से MELTING POINT ज़्यादा हो सकता है। तो इतना आपको पता चल गया कि भाई दो चीज़ें हैं। हमने क्या कहा, ये एक, एक दो चीज़ें मेल्टिंग में ट्रेंड थोड़ा सा चेंज है, क्योंकि जब हम चीज़ें पढ़ते हैं ना और उस वक्त आपको ये ट्रेंडिंग नहीं पता, तो इसका मतलब आप गलती करते हैं। उसमें क्या है, एक तो आईएमएफ जो ऊपर लिखा है, इस आईएमएफ को मैं उठा के इधर भी लिखता हूँ आईएमएफ। एक आईएमएफ यानी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस, वो नहीं जिसे हम कर्ज देते हैं, अच्छा वो कर्जे वाला नहीं, दूसरा है। दूसरा हम कहते हैं भाई स्ट्रक्चर। ये स्ट्रक्चर बहुत अहम किरदार अदा करता है। अभी देखेंगे आप, ये स्ट्रक्चर नहीं है, ये बहुत अहम किरदार अदा करता है, क्योंकि स्ट्रक्चर आगे पीछे हो, अगर क्लोज पैकिंग है तो इसका मतलब MELTING POINT BOILING POINT ज़्यादा होता है, स्पेशली MELTING POINT बहुत ज़्यादा होता है। और अगर नहीं क्लोज पैकिंग नहीं है तो MELTING POINT कम होता है। ओके, सबसे पहले हम लेते हैं ग्रुप्स में। हम सबसे पहले बात करेंगे ग्रुप्स में और फिर बात करेंगे, सॉरी पीरियड्स में बात करेंगे, और फिर जाके हम बात करेंगे ग्रुप्स में। तो हमने दो पढ़ने हैं, एक ग्रुप्स में और एक पीरियड में। हम क्या करेंगे, <clears throat> हम देखेंगे, देखेंगे जनाब जब हम लेफ्ट राइट जाते हैं, लेफ्ट राइट।
Left right, left right हम जाते हैं तो हम लेफ्ट राइट किस चीज में जाते हैं? तो आपको पता है लेफ्ट राइट जब हम जाते हैं हम अक्रॉस द पीरियड जाते हैं। लेफ्ट राइट हम जब जाते हैं उसको हम कहते हैं अक्रॉस, अक्रॉस द पीरियड। हम एक पीरियड में जाते हैं, मतलब लेफ्ट राइट का मतलब अक्रॉस द पीरियड जाते हैं। हम दो पीरियड्स लेते हैं और फिर जाके उनकी बात करते हैं। देखो हमारे पास मेन जो पीरियड है ना वो पीरियड नंबर थ्री है, और वो आपको मैंने बताया है तो आपको याद रखना है वो पीरियड क्या है। वो पीरियड हमने पढ़ा है कि ना मांग अली से पैसे कल और, इसको देखेंगे, इसको आप देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि व्हाट I am saying. हम क्या कहते हैं, सबसे पहले ये हो गया कि न मांग अली से पैसे कल और, ये हमारे पास है पीरियड नंबर थ्री एंड ये आपको जरूर याद होना चाहिए। दूसरा हम लेते हैं हमारे पास एक और पीरियड है जिसको हम कहते हैं पीरियड नंबर टू, और इस पीरियड को हम कहते हैं, ये थ्री है, अच्छा इसको कहते हैं पी थ्री। ये आपको ज़बानी याद होना चाहिए, ये मैंने इसलिए इसे लिखा कि आपको ज़बानी याद हो। अगर आपको, आप अपने दिल दिमाग जिगर फेफड़े पे जो मैंने बताया ना इसको याद रखिएगा, ना मांग अली से पैसे कल और, ना मांग अली से पैसे कल और। Okay, P three, period number three. हम आते हैं जनाब पी टू की बात करते हैं। What about P two? P two हमें कौन बताता है? हमें पता है पी टू में कौन है, इससे ऊपर जो भी है, यानी यहाँ पर है एल आई, ठीक है, यहाँ पर है बी ई, बी ई की बड़ी कहानियां हैं जो हम पढ़ेंगे आगे। Okay, L I, B E, aluminium से ऊपर कौन है पता है ना आपको कौन है? यहाँ भी बोरान है, यहाँ कौन है? कार्बन है, यहाँ नाइट्रोजन है, यहाँ ऑक्सीजन है, यहाँ कौन है? फ्लोरीन है, और यहाँ पर नियान है, और फिर आर्गन है। ये हो गया, ये दो हमने पढ़ने हैं। तो period number two and period number three की हम बात करेंगे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो पीरियड्स हैं इनमें जो पहले ये नहीं है, ये, ये जो है ये, ये, ये मेटल्स है। क्या है ये? मेटल्स। और बाकी जितने भी हैं ना ये, ये नॉन मेटल्स हैं, नॉन मेटल्स। अब दो बातें याद रखना, मेटल जो होता है वो मेटालिक बॉन्ड बनाता है। मेटल जो होता है ना, मेटल, सॉरी मिस्टेक, ओके, अभी देखो, सॉरी, ये देखो, ये हमारे पास कौन है, सॉरी सॉरी, ये आपका carbon, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine है, ये इसके नीचे ये है। अच्छा अब देखो, ये नहीं है, ये हमारे पास मेटल्स है, और ये जितनी भी है ना ये नॉन मेटल्स है। हमने आईएमएफ देखना है, इनमें क्या देखना है? आईएमएफ सबसे पहले, और फिर देखना है स्ट्रक्चर। इन दो चीजों को लेंगे हम और इसके बेस पे हम देखेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं पी टू की बात करते हैं। पी टू, पी टू में मैंने आपको कहा कौन मेटल्स है, तो भाई एल आई, बी ई और बी, ये मेटल्स है। मेटल्स है बी ना बाबा ना, बी मेटल नहीं है, बी आता है मेटलॉइड्स में, इसको हम एक्सक्लूड कर लेंगे। यहाँ पर सिलिकॉन को एक्सक्लूड करते हैं। लेकिन होता ये है ना कि <coughs> बोरान को या सिलिकॉन को कुछ प्रॉपर्टीज के लिए इनको एज अ नॉन मेटल कहते हैं, कहीं पर इंटरनेट में या कुछ बुक्स में, तो that is not a big deal, क्योंकि वो फिर मेटल नहीं है, इसलिए इसको आप नॉन मेटल में लिख सकते हैं या कह सकते हैं, ठीक है। That is not a big deal. Okay, सबसे पहले हम लेते हैं, देखो <coughs> फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है, अम, ग्रुप नंबर टू, तो आपको पता है ग्रुप नंबर टू में कौन है? सबसे पहले लिथियम है। कौन है? लिथियम। लिथियम के बाद हमारे पास कौन आता है? लिथियम के बाद है बीई, उसके बाद आता है बी, ठीक है, और उसके बाद होता है कार्बन, ये हमारे पास होता है। मतलब है कि the boil, the melting point increases, melting point क्या होता है? इंक्रीज होता है। यकदम जो हम नीचे आते हैं, इसके बाद कार्बन के बाद नाइट्रोजन, नाइट्रोजन यहाँ पर है। हाउ, नाइट्रोजन क्या है? यहाँ पर है। उसके बाद कौन है? ऑक्सीजन है, ये तकरीबन इससे थोड़ा सा कम है। फिर उसके बाद ऑक्सीजन के बाद कौन है? फ्लोरीन। फ्लोरीन का भी इससे थोड़ा सा कम है, मतलब थोड़ा सा स्लाइट डिक्रीज आता है। And same is the case of क्या है? नियॉन, नियॉन नहीं, सॉरी, हाँ नियॉन, नियॉन, यस नियॉन है, ठीक है। मैं खूबसूरत बनाऊँ क्योंकि ये तो बादशाह है, ये तो पीरियोडिक टेबल का बादशाह है, <laughs> ठीक है। अब आप कहेंगे सर ये जो ट्रेंडिंग है ये समझ नहीं आई। समझ क्यों नहीं आई? क्योंकि सबसे पहली बात ये है, पहले वाले मेटल्स हैं, कार्बन तो मेटल ही नहीं है, ये मेटलॉइड है, लेकिन कार्बन तो मेटल ही नहीं है। And that is what is what the big deal is कि भाई पी टू में ये सबसे बड़ा मसला है। अब वही सर ये एक्सप्लेन करें। सबसे पहले हम बात करते हैं जनाब, मेटालिक बॉन्ड जब भी होगा वहां पर MELTING POINT ज्यादा होगा। अब कहेंगे सर क्यों? वो इसलिए ना, देखो हम जब मेटल की बात करते हैं, मेटल, हम जब मेटल की बात करते हैं ना, मेटल, मेटल, मेटल कैसा होता है? मेटल का एक न्यूक्लियस होता है ये, जिसमें प्रोटॉन होते हैं, ऑफ कोर्स आप जानते हैं। मैं इसलिए बड़ा बड़ा बना रहा हूं कि आपको क्लियर हो। अब यहां क्या होता है, यहां पर एक इनका, यहां पर इनका एक वो होता है जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, यानी जितने इलेक्ट्रॉन्स इनके वैलेंस शेल में होते हैं ना, वो हम कहते हैं कि वो लूजली हेल्ड होते हैं और वो मोबाइल होते हैं। वो क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल इसके आउटर मोशन में एक इलेक्ट्रॉन है, ये हो गया, इसके आउटर मोशन में एक इलेक्ट्रॉन, इसके आउटर मोशन में इलेक्ट्रॉन, एक, सॉरी, एक इलेक्ट्रॉन, इसके आउटर मोशन में एक इलेक्ट्रॉन, ये सारे के सारे इधर होंगे। और ये नहीं है हर एक न्यूक्लियस इसको अट्रैक्ट करेगा, ये न्यूक्लियस इसको अट्रैक्ट करेगा, ये भी, ये भी, ये भी। अब अगर यहां पर कोई और है और ये फॉर एग्जांपल यहां पर इसको पहुंचता है तो ये भी, और इसके इलेक्ट्रॉन इधर होगा जो कि ये, ये और ये सब अट्रैक्ट करेंगे। Same is the case here कि अगर मैं ऐसे लूँ तो ये सब अट्रैक्ट करेंगे, this is a lot of attraction in that.
इस अट्रैक्शन की वजह से इनका जो आईएमएफ है वो स्ट्रांग है, ये बॉन्ड स्ट्रांग होता है। इसको हम कहते हैं बॉन्ड, किसी मेटल की एनर्जी को हम कहते हैं बाइंडिंग एनर्जी। इसको हम क्या कहते हैं, द लफ्ज इस्तेमाल होता है यहाँ पर, वो है बाइंडिंग एनर्जी। तो इनकी बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है, ज्यादा होती है, यानी बॉन्ड की एनर्जी ज्यादा होती है as compare to the non metals. अब क्वेश्चन आता है जनाब दो, लेकिन इसके साथ साथ हम क्या करते हैं, थोड़ा सा मैं आपको बताऊं क्या, ये तो हो गया हमारा, अ, MELTING POINT. तो BOILING POINT का ऑर्डर मैं थोड़ा सा बताऊं कि भाई ये ऑर्डर भी आपको पता होना चाहिए। मेल्टिंग और बॉइलिंग में जो BOILING POINT होता है उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है। तो BOILING POINT की वैल्यू, इसका मतलब है कि लिथियम मैं फॉर एग्जांपल इधर लिखता हूँ, ठीक है, फॉर एग्जांपल ऐसे लिखता हूँ, ये टेम्परेचर है जो कि हाई होता है, टेम्परेचर ऐसे है, ठीक है, बल्कि दूसरा कलर इस्तेमाल करूँ। <coughs> ओके, मैं लिखता हूँ लिथियम, लिथियम यहाँ पर है। तो what do you think about that? भाई बीई ऑफ कोर्स मेटल है तो इसका BOILING POINT ज़्यादा होगा, क्लियर हो गया। फिर उसके बाद कौन आता है, उसके बाद बी है, तो थोड़ा सा ये ज़्यादा होता है, लेकिन मतलब एक रेगुलर ट्रेंड नहीं होता, बल्कि थोड़ा सा होता है, वैसे जनरली ज़्यादा होता है। अच्छा, उसके बाद कौन है, बी, ये उसके बाद है कार्बन। क्या है, कार्बन। अ, जब हम सिर्फ कार्बन की बात लिखते हैं ना इधर, फॉर एग्जाम्पल मैं लिखता हूँ कार्बन, इसके ऊपर होगा ना, हमने कार्बन अगर लिखना है फॉर एग्जाम्पल, तो एक मिनट मैं बल्कि इसको क्लियर करूं क्योंकि मैं डाउट नहीं छोड़ना चाह रहा। I don't want to leave any doubt here. Okay, इसको साफ करूं। वैसे आपको पता है भाई यहाँ क्या लिखा है। अ, मैं अगर लिखूँ लिथियम बी ई बी, मैं लिखूँगा सी, ऐसे ये हो गया बी ई बी सी, ठीक है, अब क्लियर हो गया। अब हम आते हैं जनाब इसकी बिल्कुल ऐसे यहाँ पर होगा नाइट्रोजन, यहाँ पर क्या है नाइट्रोजन, लेकिन एक थोड़ा सा छोटा सा यहाँ पर एक्सेप्शनल केस है कि ऑक्सीजन का जो BOILING POINT होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है, ठीक है। ये मैंने थोड़ा सा ए, ए, ऐसे होना चाहिए, <laughs> क्यों? क्योंकि वो मैंने थोड़ा सा वो बनाया था, लेकिन ऐसा होना चाहिए। उसके बाद आता है कौन, उसके बाद आता है फ्लोरीन, और उसके बाद होता है नियॉन। ए, ये ठीक है बस, ठीक है, ओके जनाब। अब यहाँ पर ये आपने याद रखना है, what you have to do is you should remember this one. हमने ये एक्सप्लेन किया जनाब कि जो मेटल होता है इनकी कहानी क्या होती है, तो मेटल की कहानी ये होती है जो कि हमने एक्सप्लेन किया जनाब, ये मेटल्स है, मेटल में ये होता है। लेकिन अब आते हैं नॉन मेटल्स की तरफ। सबसे पहले हम लेते हैं कार्बन। कार्बन की जो है ना MELTING POINT and BOILING POINT is very high. हमें कहते हैं कि MELTING POINT and BOILING POINT is very high in period period two. Period number two में अगर आप देखें कार्बन जो है इसका MELTING POINT BOILING POINT बहुत हाई होता है। इसकी वजह जब हम कार्बन की बात करें ना, यहाँ पर याद रखना, जब हम कार्बन की बात करें ना, आम कार्बन, यार यहाँ पर हमारे पास कार्बन है, तो हम जब कार्बन की बात करते हैं इसका मतलब ये हुआ कि हम बात करते हैं कार्बन दो फॉर्म में मेनली एग्जिस्ट करता है, याद रखना। एक को हम कहते हैं डायमंड और दूसरों को हम कहते हैं ग्रेफाइट। आपको पता है भाई बकी बाल शकी बाल भी है, लेकिन हम उसकी बात इधर इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि <coughs> कॉमनली जो एग्जिस्ट करता है वो ये दो है। अब डायमंड आपको पता है दुनिया की सख्तरीन चीज़ डायमंड कंसिडर की जाती है और कहते हैं भाई लोहा लोहे को काट सकता है और, और ये डायमंड डायमंड को काट सकता है। ये डायमंड है एक्चुअली, ये डायमंड डायमंड को काट सकता है। एनीवेज हम आते हैं जनाब इसकी तरफ अब कि हम डायमंड और ग्रेफाइट की बात कर रहे थे, तो हम जब डायमंड और ग्रेफाइट को जब कंपेयर करते हैं तो वहां पर क्या होता है, फिर हमें पता चल जाता है कि डायमंड और ग्रेफाइट में एक का MELTING POINT ज़्यादा है और BOILING POINT तकरीबन बराबर है। स्ट्रक्चर को देखेंगे, इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है ना, ग्रेफाइट क्या होता है, ग्रेफाइट तो आपको पता होना चाहिए। ग्रेफाइट हम कहते हैं ना कि ऐसे कार्बन शीट्स होती है ऐसी, और फिर इसके ऊपर एक और शीट होती है ऐसे ऐसे, फिर शीट नीचे ऐसी शीट्स होती है, और ये शीट्स एक दूसरे के साथ क्या है, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस से ऐसे कनेक्टेड होते हैं। ये हम कहते हैं, ये है ग्रेफाइट। ये एक्चुअली बेंजीन रिंग्स है सारी। अच्छा ये क्या है, इसको हम कहते हैं ये सारे के सारे sp2 carbon है। अब डायमंड क्या है, डायमंड हम कहते हैं भाई ऐसा है और फिर ये जाके चार के साथ अटैच है, एक कार्बन कार्बन कार्बन, और आप देखिए सारे सिंगल बॉन्ड है। तो जब सिंगल बॉन्ड बनाता है इसका मतलब यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन क्या है, ये sp3 है। ये हमें पता चला। ये दो चीजें हमारे पास आई, हमने पढ़ा कि भाई कार्बन क्या होता है, दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ग्रेफाइट और इसमें। अच्छा एक जो लेयर है ना, मेरी बात याद रखना, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये जो लेयर है ना, ईच लेयर, हम कहते हैं each layer of graphite is called, each layer is called graphene. Graphene, ये ग्रेफीन लेयर, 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 ये these are the layers of graphenes. तो ग्रेफीन की लेयर्स जाके मिलके क्या बनाती है आपको, ये देती है आपको क्या, ये वाला। अब देखो यहां पर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, यहां पर एक कोवेलेंट बॉन्ड है, यहां पर क्या है, शीट्स है, और शीट्स एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। अब हम कहते हैं ना कि जो ग्रेफाइट है that is soft, softer actually than the diamond. Diamond सख्त है लेकिन ग्रेफाइट क्या है, वो नरम है कंपैरेटिवली। अब हम कहते हैं MELTING POINT BOILING POINT की बात करते हैं तो कार्बन का इसी वजह से, क्योंकि एक बात याद रखना, कार्बन की इसी पॉइंट की वजह से कि जाके वो कार्बन चार के साथ बॉन्ड बनाता है, और इस चीज को हम कहते हैं आम केमिस्ट्री के अंदर, इसको हम कहते हैं कैटिनेशन। ये क्या करता है, कैटिनेशन, जिसकी वजह से हम कहते हैं क्या है, इनका MELTING POINT और BOILING POINT दोनों हाई होते हैं। Do you understand? इसी वजह से इनका MELTING POINT and BOILING POINT दोनों हाई है। ओके जनाब, अब हम आते हैं ये कि ये तो हमने कहा भाई ये तो हो गई कहानी यहां तक, ठीक है। अब आते हैं कि हम कहते हैं लिथियम से बीई और बी, मतलब हम जैसे जाते हैं मेटल्स में आगे, वहां पर MELTING POINT BOILING POINT high होता है। वो क्यों होता है, क्यों होता है, मतलब ये पॉइंट है ना, इ-, इसको हम कहते हैं ना, देखो यहां पर अगर एलाई हम लेते हैं, एलाई, इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो हमें पता है कि एलाई के आउटर मोस्ट शेल में वन इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, फिर बीई के आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, बी के इलेक्ट्रॉन मोस्ट शेल में तीन इलेक्ट्रॉन है, एंड सो ऑन। अब जितने इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं, इसका मतलब यहां पर इलेक्ट्रॉन तो इतने प्रोटॉन भी ज्यादा होते हैं। लेकिन एक और चीज है, लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट जब हम जाते हैं ना, याद रखना, लेफ्ट राइट जब हम जाते हैं, left right in the period, in the period, left right, left right size decreases, size decreases and power of, of the nucleus increases. ये जो राइटिंग में कर रहा हूँ थोड़ी सी, तो आप इसको मैं कह भी रहा हूँ साथ में, अच्छा जो अल्फाज आपको समझ नहीं आती मतलब राइटिंग में, तो आप थोड़ा सा कंप्रोमाइज करें, मैं बताता हूँ साथ। इसको हम कहते हैं ना, जब साइज को भी हम लेते हैं, साइज को भी लेते हैं हम, और साथ में हम किसको लेते हैं, चार्ज को भी लेते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, तो हम ये लेते हैं दोनों, हम इसको कहते हैं चार्ज डिवाइड बाय साइज। इस चीज को हम कहते हैं चार्ज डेंसिटी। इसको क्या कहते हैं, that is called charge density. इसका मतलब ये हुआ, जो चीज है जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, वो है चार्ज डेंसिटी। क्या है चार्ज डेंसिटी? ये रेशो है of the charge divide by the size. अब मुझे बताओ, लेफ्ट राइट जाते हैं, चार्ज ज्यादा होता है कि कम होता है? हम कहते हैं ये ज्यादा होता है। साइज क्या होता है लेफ्ट राइट, तो हम कहते हैं भाई कम होता है। अब अगर साइज कम होता है और चार्ज ज्यादा होता है तो वैल्यू एज अ होल क्या होगी, ज्यादा होगी। And when the charge density increases the force of attraction increases, और जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा MELTING POINT ज्यादा होगा। हम कहते हैं लेफ्ट राइट, हम दोबारा लिखता हूँ ये जुमला, हम ये क्या कहता हूँ, लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट राइट, ये मतलब है कि अक्रॉस द पीरियड हम ये बात करते हैं, ठीक है, कि हम लेफ्ट राइट की बात करें तो इसका मतलब होता है अक्रॉस द पीरियड। ओके, हम क्या बात करें, अगर हम इसकी बात करें लेफ्ट राइट, इसका मतलब है across the period. Across the period क्या होता है? अक्रॉस द पीरियड ये होता है कि charge density, charge density increases. तो चार्ज डेंसिटी इंक्रीज होती है फ्रॉम लेफ्ट राइट, राइट। जब चार्ज डेंसिटी इंक्रीज होगी तो क्या होगा, हमें पता है force of attraction, F O A का मतलब होता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीजेस, ये चीज इंक्रीज होती है। तो जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीजेस, इसका मतलब क्या हुआ कि left right force of attraction increase होती है, तो इसका मतलब MELTING POINT and BOILING POINT will increase. MELTING POINT और BOILING POINT क्या होता है, वो इंक्रीज होंगे। समझ आ रही बात? अब अब देखो, ये होगा भाई मेटल की कहानी, आई एम श्योर कि आप समझ गए होंगे। अब देखो, हम कहते हैं कि अगर हम ग्रेफाइट लें, ग्रेफाइट, ये तो हो गई मेटल की कहानी। ग्रेफाइट हम लेते हैं तो ग्रेफाइट जो होता है, इनका जो MELTING POINT होता है वो होता है सैंतीस पचास। ये क्या होता है? सैंतीस पचास, ये होता है सैंतीस पचास। आप समझ गए होंगे जो मैंने पहले कहा है। अच्छा, what about the diamond? क्या डायमंड भी सैंतीस पचास है या इससे ज़्यादा है? आप कहते हैं भाई डायमंड जो है ना वो थर्टी फाइव हंड्रेड है, यानी three thousand five hundred degree centigrade, ये दोनों डिग्री सेंटीग्रेड है। आपको मैंने कहा स्ट्रक्चर बहुत अहम किरदार अदा करता है, and the way they are arranged. Graphene की बहुत सारी लेयर्स होती है। अब अगर इन लेयर को अलग अलग <coughs> लेयर को जुदा करते बहुत मुश्किल है, इसलिए इसका बॉइलिंग MELTING POINT जो होता है वो हाई होता है। इनके BOILING POINT तकरीबन बराबर होता है, लेकिन MELTING POINT ग्रेफाइट का ज़्यादा है, ये आपको याद होना चाहिए। Although diamond is the strongest thing in the world, दुनिया में सख्त तरीन जो चीज़ कंसिडर होती है वो क्या है? वो डायमंड है। इसको हम कंसिडर करते हैं कि दिस इज़ द सख्त तरीन चीज़। अच्छा, हम इसको कहते हैं ना they form joint covalent structure. क्या है? ये नहीं है ये जो ऐसे हैं या ऐसे हैं, ये जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहे हैं, हम कहते हैं कार्बन मैक्स, कार्बन नहीं, कार्बन जो है, कार्बन, कार्बन, ये जॉइंट कोवेलेंट स्ट्रक्चर बनाते हैं, जॉइंट, जॉइंट कोवेलेंट। आपने नेटवर्क सॉलिड का नाम सुना होगा, नेटवर्क सॉलिड, ये वही चीज़ है एक्चुअली। नहीं पता तो फिर हम सॉलिड में, सॉलिड चैप्टर को देखिए, लास्ट लास्ट लेक्चर, उसमें ये चीज़ एक्सप्लेन हो गई है कि भाई हम क्या कहते हैं कि भाई ये कार्बन जॉइंट कोवेलेंट स्ट्रक्चर बनाता है और उसी वजह से क्या होता है, देखो इसी वजह से हम ये कहते हैं ना डायमंड में और ग्रेफाइट में थोड़ा सा फर्क है। डायमंड अगर आप देखें ना, गौर से देखें, ये क्लोजली पैक्ड है, मतलब ये कार्बन है ना, इस कार्बन के साथ, इस कार्बन के साथ चार और कार्बन बॉन्ड बनाएंगे, इस कार्बन के साथ चार, यानी ये टोटल चार, फिर ये जाके इस, इसने चार बनाई तो ये जाके चार ये बनाएगा, चार ये बनाएगा, चार ये, ये क्लोजली पैक्ड है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन का आना जाना मुश्किल है। हम ये कहते हैं इसलिए डायमंड क्या होता है, डायमंड ये जॉइंट स्ट्रक्चर है, तो हम जब डायमंड की बात करते हैं, डायमंड I am sure कि कैमरे में नजर आएगा, जो डायमंड है ना, डायमंड, तो जो हम डायमंड की बात करते हैं, डायमंड आपको याद होना चाहिए, डायमंड जो होता है ना ये इंसुलेटर होता है, लेकिन ग्रेफाइट नहीं है, ये कंडक्टर है, अल्दो के कम कंडक्टर है, ज्यादा नहीं है, कंडक्टर है, लेकिन ये कंडक्टर है, क्योंकि हो, होता ही है ना, मैंने आपको कहा ना ग्रेफाइट लेयर्स होती है ऐसे लेयर्स, ठीक है ना, इन लेयर्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जा सकते हैं ऐसे, लेकिन अगर आप इसको देखें, डायमंड को देखें, तो डायमंड के स्ट्रक्चर के अंदर वो चीजें नहीं जा सकती हैं, do you understand? इसलिए आपको पता होना चाहिए कि जब हम डायमंड को और ग्रेफाइट को कंपेयर करते हैं तो इसमें इलेक्ट्रॉन का जाना मुश्किल हो जाता है। देखो दोबारा मैं बनाता हूँ ऐसे, ये ऊपर बनाए भी है, लेकिन ये देखो ये कार्बन है, इसने चार कार्बन के साथ बॉन्ड बनाया, ठीक है, अब ये वाला कार्बन चार के साथ बॉन्ड बनाएगा, तो मैं दूसरा इसलिए इस्तेमाल करता हूँ कि आपको याद हो कि भाई ये इसके साथ इसने बॉन्ड बनाया, चार पूरे हो गए, ये भी चार पूरे करेगा, ठीक है, चार पूरे करेगा, ये भी चार पूरे करेगा, ये भी चार पूरे करेगा, ऐसे। तो ये क्या है, इसमें इलेक्ट्रॉन के जाना मुश्किल है, जिसके लिए ये कंडक्टर नहीं हो सकता। लेकिन ग्रेफाइट में देखें तो ग्रेफाइट में ग्रेफीन की लेयर्स होती है और इसके बीच में इलेक्ट्रॉन्स जा सकते हैं, इसलिए हम कहते हैं क्या है ये। अच्छा, मैंने आपको बताया कि यहाँ पर सारे के सारे सिंगल बॉन्ड है, तो सिंगल बॉन्ड का मतलब है कि ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, लेकिन यहाँ पर बेंजीन रिंग है। बेंजीन रिंग जानते हैं ना, बेंजीन रिंग, तो बेंजीन रिंग के अंदर डबल बॉन्ड होते हैं। तो डबल बॉन्ड का मतलब होता है यहाँ पर डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब ये देखो यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, एस पी टू, क्योंकि डबल बॉन्ड है। हमने कहा भाई यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू है, यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन क्या है, ये एस पी थ्री है। ओके, अब हम इसको कहते हैं ऑक्टाहेड्रल। डायमंड को हम कहते हैं ना, डायमंड का जो स्ट्रक्चर है, ये वाला स्ट्रक्चर, इसको हम कहते हैं ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल। अच्छा, ग्रेफाइट, ग्रेफाइट का नाम याद हो ठीक है, नहीं याद हो तो भी इतना मसला नहीं है, लेकिन ये हेक्सागोनल होता है। क्या होता है, हेक्सागोनल होता है। तो अब देखो हेक्सागोनल होता है। अच्छा, चार हज़ार आठ सौ, चार हज़ार आठ सौ इसके BOILING POINT होगा, तकरीबन चार हज़ार आठ सौ, दो डिग्री का फर्क होता है लेकिन तकरीबन बराबर होते हैं। हमें कहते हैं ये क्या है, ये बराबर है। एनीवेज, ये आपको पता चल गया जनाब कि हमारे पास क्या होता है कि डायमंड जो होता है, ये डायमंड है ना, ये ट्रांसपेरेंट होता है और हार्ड होता है। देखो diamond is very transparent, diamond नहीं है, डायमंड ट्रांसपेरेंट। ये अगर आप इसको देख सकते हैं, अगर आपको ऐसे नज़र आता है, नहीं तो मैं कैमरे में आपको सही दिखाऊं, ये है डायमंड। एक मिनट, आपको है ये देखिए, ये इसको टर्किश डायमंड कहते हैं। एक्चुअली मैं ये ग्रीन ब्लू लाइट्स बंद करूँ तो आपको शायद सही नज़र आए, ठीक है, हाँ अब सही हो गया। ये अब इसकी डायमंड के जो वो होता है ना, ये जो डायमंड की जो इसमें एक प्रिज्म बनता है, लेकिन कैमरे में I don't know कि वो आपको सही नज़र आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन डायमंड में एक प्रिज्म बनता है जिसकी वजह से इसको डायमंड, ये हाँ ये देखो, हम्म, हम्म, हम्म। एनीवेज, अब आते हैं वापस अपने लेक्चर की तरफ, जो चीज़ें हमने पढ़नी है उसके बारे में आते हैं। लेकिन ये हम बात कर रहे थे जनाब, ये क्या है हमारे पास, ये ऐसा होता है। ओके, अब हमने बात की जनाब डायमंड और ग्रेफाइट और ये सब चीज़ें आपको पता चली कि डायमंड और ग्रेफाइट में दोनों में क्या फ़र्क होता है और कैसे होता है। ओके, तो दो चीज़ें, चार्ज डेंसिटी, नया लफ्ज़ हमने मुतारिफ़ कराया, नए टर्म हमने मुतारिफ़ कराया और आपको पता होना चाहिए चार्ज डेंसिटी क्या है। Charge density is the ratio of charge and size, ठीक है। तो चार्ज डेंसिटी इंक्रीज होगी, BOILING POINT MELTING POINT ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर हो गया आपका ये वाला, एक हमारे पास ये एन बनाता है एन टू।
और ओ बनाता है O2, ठीक है। फिर आप देखते हैं, होता ही है ना कि जो फ्लोरीन है और दू-, दूसरा फ्लोरीन है, फ्लोरीन का <coughs> MELTING POINT BOILING POINT कम है ऑक्सीजन से। उसकी वजह क्या है, यहाँ पर तीन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है और ये बहुत स्मॉल है, बहुत छोटा है, ये एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। तो ये दूसरे फ्लोरीन के साथ जब बॉन्ड बनाता है ना तो थोड़ा सा वीक होता है, ये वीक होता है as compare to the oxygen. इसलिए फ्लोरीन या नियॉन जो है वो तो मोनो एटॉमिक मॉलिक्यूल इसको कहते हैं, मोनो एटॉमिक यानी एक एटम वाला मॉलिक्यूल इसको कहते हैं। तो भाई ये क्या है, फ्लोरीन का MELTING POINT BOILING POINT कम होता है। ओके, ये सारा आपको समझ आया। वही हमने क्या कहा, हमने कहा कि MELTING POINT BOILING POINT क्या होता है। अच्छा, हम जनरल ट्रेंडिंग की बात करें ना, जनरल, हम जनरल ट्रेंडिंग की बात करें तो जनरल ट्रेंडिंग में क्या होगा, हम ये कहते हैं first the MELTING POINT BOILING POINT increases and then decreases. General trending की लेफ्ट राइट की हम बात करें, ये हम सब लेफ्ट राइट की बात करते हैं। जनरल ट्रेंडिंग, जनरल ट्रेंडिंग में हम कहेंगे MELTING POINT and BOILING POINT increases first and then decreases. Exceptions को हटा के, अच्छा आपको पता है exception is the beauty of chemistry. Chemistry में सबसे खूबसूरत तरीन चीज़ क्या है, वो एक्सेप्शंस है, क्योंकि जब एक्सेप्शंस को हटाओ तो फिर फिजिक्स बनता है ना। <laughs> फिजिक्स, फिजिक्स सिंपल है भाई, चीज़ ऊपर से नीचे आती है, इधर से उधर जाती है वगैरह वगैरह, तो इसमें उसमें इतना कुछ नहीं है। इसलिए आपको ये सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए, ये आपको सब क्लियर होनी चाहिए। I am sure कि ये सारी चीज़ें जो हम इधर पढ़ रहे हैं वो सब आपको क्लियर होंगे, और ये लेक्चर जो हमने यहाँ तक लिया है वो आपको समझ आया होगा। MELTING POINT, MELTING POINT BOILING POINT first increases and then decreases, right. और जो रीजंस हैं वो सब हमने बात की है। आखिर में आते हैं हमारे पास क्या, अ, nitrogen, oxygen, nitrogen, oxygen and, अ, ये जो चीज़ें हैं, अ, ऑक्सीजन, फ्लोरीन एंड नियॉन। ओके, दो बातें पहले याद रखना। पहली वाली बात क्या है, <clears throat> पहला क्या है कि ये जितनी भी है ना, कौन एन एन टू बनाता है, ओ ओ टू बनाता है, एफ एफ टू बनाता है, नियॉन सिंपल होता है। ये हम कहते हैं ये नहीं है, ये, ये सारे के सारे क्या है, नंबर वन ये नॉन पोलर है, नॉन पोलर, नॉन पोलर यानी एक नाइट्रोजन दूसरे नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा, तीन बॉन्ड बनाता है, तो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ न ये खींचता है न ये खींचता है। इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रॉन सेंटर में होंगे, तो जब सेंटर में होंगे इसका मतलब यह है कि no one attracts the electron toward itself, तो कोई भी इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं करता, तो इसको हम कहते हैं नॉन पोलर। ये क्या है, नॉन पोलर। नंबर टू, ये स्मॉल होते हैं। स्मॉल का मतलब ये है कि एन टू अलग होता है, ओ टू यानी एन टू अलग, फिर एक और एन टू है वो अलग, इनके साथ वैन डर वाल्स फोर्सेस बनाते हैं, एफ टू अलग, नियॉन वगैरह ऐसे। ये क्या कहते हैं, इसको हम डिस्क्रीट लफ्ज भी इस्तेमाल करते हैं। डिस्क्रीट हम क्या कहते हैं इसको, डिस्क्रीट लफ्ज भी इस्तेमाल करते हैं कि भाई हमारे पास क्या होता है, डिस्क्रीट होते हैं, तो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं। दूसरी बात यह है कि दूसरी बात ये होते हैं कि ये लीनियर होते हैं, मतलब ये कि ये लीनियरली एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट वो होते हैं, ये ऐसे नहीं होते कार्बन की तरह कि ये बहुत सारे बॉन्ड बनाए या वो करें या ऐसी इसकी तरह भी नहीं होती <coughs> कि लेयर्स वगैरह हैं, तो ये लीनियर होते हैं। दीज आर लीनियर, ये लीनियर होते हैं। Do you understand now? Okay, इसी वजह से इनका MELTING POINT BOILING POINT क्या होगा, वो कम होगा। अब क्या चीज होगी जिनका नॉन पोलर, नॉन पोलर यानी मेटल ना हो और नॉन पोलर भी हो, तो इनका MELTING POINT BOILING POINT किस चीज पर डिपेंड करेगा? वहां तो चार्ज डेंसिटी है, यहां पर जो चीज है उसको हम कहते हैं पोलराइजेबिलिटी। पोलराइजेबिलिटी। अब आप कहेंगे सर ये क्या चीज है? पोलराइजेबिलिटी इसको कहते हैं ना, गौर से मेरी बात सुनना, एक एटम आया, मॉलिक्यूल आया, दूसरे मॉलिक्यूल आया, ना इस पे चार्ज है ना इस पे चार्ज है, दोनों करीब आते हैं। जब दोनों करीब आते हैं और एक दूसरे को अपना दुखड़ा सुनाते हैं, उसका एक भी खफा दूसरे भी खफा, ये सुनाते हैं। तो देखो ये हो गया जनाब, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, इनके इलेक्ट्रॉन ये एक दूसरे को रिपेल करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, रिपेल करते हैं। तो जब एक दूसरे को इलेक्ट्रॉन्स रिपेल करते हैं, इनका गोल सही स्ट्रक्चर ये जाके अंडे की तरह, ये जो स्ट्रक्चर है सही वाला गोल स्ट्रक्चर जाके अंडे की तरह गोल हो जाता है। ये क्या हो जाता है, अंडे की तरह गोल, यानी चेंज हो जाता है। यानी ये वाला स्ट्रक्चर गोल है ना, ये ऐसे हो जाता है। अब आप कहेंगे सर ये क्यों होगा? क्योंकि इसके सारे इलेक्ट्रॉन्स इधर आ जाएंगे, प्लस इधर आ जाएगा, और ये जो है इसके सारे इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएंगे, प्लस इधर चला जाएगा। इसको हम कहते हैं पोलराइजेबिलिटी, पोलराइजेबिलिटी। अब जिसमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे साइज बड़ा होगा, पोलराइजेबिलिटी ज्यादा, और जिसमें साइज कम होगा, इलेक्ट्रॉन्स कम होंगे, पोलराइजेबिलिटी कम। इसका मतलब पोलराइजेबिलिटी किस पे डिपेंड करेगा? ये साइज पे डिपेंड करता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो नॉन पोलर है <coughs> या जो, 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 जो कि कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं, ये हम कहते हैं इनका जो MELTING POINT BOILING POINT है वो डिपेंड करता है इस पर, पोलराइजेबिलिटी पर। पोलराइजेबिलिटी हम ये कहते हैं कि इनका जो MELTING POINT है या जो BOILING POINT है वो डिपेंड करता है किस चीज पर, पोलराइजेबिलिटी पर। ये पोलराइजेबिलिटी हम ग्रुप्स में भी इसकी बात करेंगे। अच्छा, जो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन वगैरह की बात करेंगे ना, वहां भी हम इन चीजों की बात करेंगे। ओके जनाब, ये तो हो गया हमारा पीरियड नंबर 2, और डिटेल में मैंने आपको बताया कि पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा होती है, साइज ज़्यादा होता है, साइज ज़्यादा होता है, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं, तो हम कहते हैं वहाँ पर क्या होगा, MELTING POINT BOILING POINT ज़्यादा होगा और कम तो कम। लेकिन ये ज़्यादा हम <coughs> इस्तेमाल करेंगे ग्रुप में रादर देन पीरियड में। ठीक है, समझ आ रही है मेरी बात? ओके, अब आते हैं जनाब, इसको इधर छोड़ते हैं and we are coming towards the period number 3, P3, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, हम इसकी बात करेंगे।
ये पॉइंट्स जितने हमने पढ़े हैं तो वो दोनों के लिए कॉमन है। मतलब ये कि BOILING POINT किस किस चीज़ पर डिपेंड करता है, मैंने आपको कहा BOILING POINT डिपेंड करता है एक्सटर्नल प्रेशर पे और इंटरमोलिकुलर फोर्सेस पे। MELTING POINT किस चीज़ पे डिपेंड करता है, आईएमएफ इंटरमोलिकुलर फोर्सेस पे, और डिपेंड करता है किस चीज़ पे, स्ट्रक्चर पे, कि भाई इनका स्ट्रक्चर कौन सा है, इसका स्ट्रक्चर टाइटली बाउंड है, क्लोजली है, क्या है, इसको हम कहते हैं क्या, ये वाला। Anyways let's talk about the next level, और वो क्या है, हम आते हैं जनाब अब पी थ्री की तरफ, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है। पी थ्री उधर मैंने लिखा भी है, ये क्या है, हम बोलो भाई याद होना चाहिए आपको, क्या, ना मांग अली से पैसे कल और, ना मांग अली से पैसे कल और, ठीक है भाई, ये आपको, हाँ ओके, ये क्या है हमारा, ये पीरियड नंबर थ्री है। पीरियड नंबर थ्री और पीरियड नंबर टू में सेम टू सेम ट्रेंडिंग है भाई, ये इधर, इधर हमने लिखा है, ठीक है, ये जैसे हैं वैसे हैं, मतलब इधर हम लिखते हैं ना, वहाँ पर हमने लिखा था क्या, आ, वो लिखा था, यहाँ पर हम लिखेंगे ये वाला, वहाँ पर हमने क्या लिखा, वहाँ पर हमने लिखा, आ, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको देखना है कि कुछ एक्सेप्शनल केसेस भी होंगे, लेकिन आमतौर पे जब हम बात करते हैं, देखो यहाँ पर हमने कहा था ना सिलिकॉन तक, ये कार्बन तक, वही ट्रेंड है जो कि यहाँ पर है, ये जो ट्रेंड है ना कार्बन और कार्बन और सिलिकॉन, ये सेम ट्रेंड है जैसे यहाँ तक है। हम ये कहेंगे फर्स्ट इंक्रीज आता है, कहाँ तक इंक्रीज आएगा, और यहाँ तक आएगा इंक्रीज, ठीक है, एक इंक्रीज आता है MELTING POINT में, क्या आता है, एक इंक्रीज आता है। ये जो इंक्रीज आता है आप जानते हैं कि सबसे पहले किसकी वजह से आएगा, क्योंकि हमें पता है ये नहीं है, ये पहले वाले, ये मेटल्स है, ये क्या है, मेटल्स है, और सिलिकॉन क्या है, सिलिकॉन मेटलॉइड है। अब उसके बाद आता है कौन, फास्फोरस, ये, ये सारे सारे के सारे, ये तीन नहीं है, ये सारे चार, ये है नॉन मेटल्स, ये क्या है, नॉन मेटल्स है। अच्छा नॉन मेटल, तो हमें पता है भाई मेटल और नॉन मेटल की हम बात करें, दोनों में MELTING POINT BOILING POINT किसका ज़्यादा होता है, तो हमें पता है कि अगर हम दोनों लें तो हम कहते हैं कि जो मेटल्स हैं उनका MELTING POINT BOILING POINT high होता है, ठीक है। हम कहते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले यहाँ इंक्रीज आता है, लेकिन फिर उसके बाद एकदम डिक्रीज आता है फास्फोरस है।
एक डिक्रीज आता है, ठीक है, ये ऐसे आता है। फिर हमें क्या है, एक डिक्रीज आता है। ये हो गया हमारा ये वाला, मतलब ये कि सबसे पहले सोडियम, फिर मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, सिलिकॉन का सबसे ज़्यादा, ठीक है। फिर उसके बाद हम आते हैं क्या, फिर उसके बाद आते हैं फास्फोरस, ये हमारे पास फास्फोरस है, यहाँ पर आता है एस और फिर आता है सी एल और ये है आर्गन। अब हम कहते हैं क्या हुआ जनाब कि हमारे पास, अ, सबसे पहले हमने इसकी बात की है कि भाई मेटल्स हैं, सिलिकॉन है, तो सिलिकॉन आपने सिलिकॉन स्ट्रक्चर बनाता है just like, just like wow, just like carbon, ये कार्बन की तरह। सिलिकॉन एक जॉइंट स्ट्रक्चर बनाता है, क्या बनाता है, joint structure just like carbon, carbon की तरह एक जॉइंट स्ट्रक्चर बनाता है। यानी एक सिलिकॉन होता है वो जाके चार सिलिकॉन्स के साथ बॉन्ड बनाता है, ये हो गया। And same is the all, जिस तरह कौन है। लेकिन अब आते हैं, ये तो हो गया सिलिकॉन का। सल्फर बनाता है एस एट, ये क्या बनाता है, एस एट का स्ट्रक्चर होता है। जो एस एट का स्ट्रक्चर होता है ना, वो क्या होता है, एस एट का जो स्ट्रक्चर होता है हम कहते हैं ये क्या है, ये बड़ा, क्योंकि पी पी फोर बनाता है, ये चार, यानी ये देखो ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये होता है सल्फर। पी पी फोर बनाता है। पी क्या होता है, एक दो तीन चार, ऐसे होता है पी पी फोर। अब जितनी ज्यादा एटम साथ में होते हैं हम कहते हैं उनका MELTING POINT BOILING POINT high होता है। You understand, ये होता है इनका मेन, ये हो गया हमारा MELTING POINT. अब देखो हम एक एक करके लेते हैं। सबसे पहले क्या, सबसे पहले हम लेते हैं जनाब MELTING POINT. MELTING POINT हम लेते हैं किसका, ये जैसे हमने ये बनाया है ना वैसे हम ये बनाते हैं। इसको मैं दोबारा ये मिटाऊंगा क्योंकि ये हमने जनरल ट्रेंडिंग लिखी है, अब मैं जाके स्पेसिफिक ट्रेंडिंग लिखूंगा। ओके, अब देखना, हम ये कहते हैं भाई कि हमारे पास सबसे, सबसे ज़्यादा, सबसे पहले कौन है, सोडियम है। हम्म, ये, ये हो गया हमारा सोडियम। सबसे पहले कौन है, सोडियम। अब सोडियम के बाद हमें पता है भाई मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम के क्या होता है, ज़्यादा होता है, मैग्नीशियम का ज़्यादा है। लेकिन उसके बाद कौन आता है, उसके बाद एल्यूमिनियम, अ, एल्यूमिनियम आता है। एल्यूमिनियम तकरीबन, मतलब एल्यूमिनियम का मैग्नीशियम से ज़्यादा है लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा है। लेकिन उसके बाद आता है सिलिकॉन, सिलिकॉन काफ़ी ज़्यादा है, सिलिकॉन क्या है, काफ़ी ज़्यादा है। तो अब देखिए एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के जो MELTING POINT है उसमें इतना फ़र्क नहीं है जितना कि इनमें है। लेकिन अगर हम बाकी लेते हैं तो बाकी ये होता है ना कि हम आएंगे डायरेक्ट पी यहाँ पर आएगा, यहाँ पर एस आएगा, ठीक है। और बाकी फिर कौन है, सी एल है, उसके बाद कौन है, आर्गान है। ये होगा, ये हो गया जनाब आपका, ये एग्जैक्ट ट्रेंडिंग आपकी आती है। ये आपकी हो गई किस चीज़ की, MELTING POINT की ट्रेंडिंग है। ये आपका हो गया MELTING POINT। अब आते हैं जनाब BOILING POINT। What about the BOILING POINT? तो BOILING POINT मैं रेड से ड्रा करूंगा। ये आपका हो गया क्या, ये हो गया आपका MELTING POINT। ओके, BOILING POINT के हम क्या करेंगे, तो BOILING POINT में भी तकरीबन सेम ट्रेंड है, लेकिन आपको थोड़ा सा याद रखना है कि हम सोडियम लेते, अ, हाँ, सोडियम लेते हैं, उसके बाद कौन है, मैग्नीशियम। ये जो BOILING POINT होता है ना वो ज़्यादा होता है, इसलिए ये ऊपर है, ये नीचे हमने लिखा है। ओके, ये हो गया आपका ये। लेकिन एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम का ज़्यादा होता है BOILING POINT। एल्यूमिनियम का क्या होगा, BOILING POINT ज़्यादा होगा, एल्यूमिनियम का BOILING POINT ज़्यादा होगा। अब कहेंगे सर इसका भी नहीं, सिलिकॉन का थोड़ा सा कम होता है, <coughs> सॉरी, सिलिकॉन का थोड़ा सा कम होता है। और फिर बाकी ट्रेंडिंग सेम है, यानी फास्फोरस, सल्फर, क्लोरीन और आर्गन। अब यहां पर आपने इसका ख्याल रखना है, ये पॉइंट, ये जो जगह नहीं है, ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो है ना वो ये है, आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो है ना वो ये, ये, ये आपको याद रखना है, ये वाला पार्ट, ठीक है। ये हो गया आपका ये वाला, ठीक है। आपको याद हो कि जनाब हमारे पास क्या होता है, ये होता है। अच्छा देखो सिलिकॉन का स्ट्रक्चर, सिलिकॉन अब कहेंगे सर पहले इसकी बात करते हैं। सिलिकॉन जो स्ट्रक्चर है, सिलिकॉन, सिलिकॉन का जो स्ट्रक्चर है ये वही है जैसे कार्बन का स्ट्रक्चर होता है कि हम कहते हैं भाई ये क्या है, सिलिकॉन तकरीबन वैसी ही स्ट्रक्चर बनाता है जैसे कौन बनाता है, कार्बन बनाता है। सिलिकॉन यानी चार के साथ जाके बॉन्ड बनाएगा, ये ऐसे सिलिकॉन, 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 फिर सिलिकॉन, ठीक है। फिर जाके ये जाके औरों के साथ बॉन्ड बनाएगा, ये नहीं है ये, ये फिर उस चार, चार औरों के साथ बॉन्ड बनाएगा। तो चार औरों के साथ जब बॉन्ड बनाएगा ये जाके चार औरों के साथ बॉन्ड बनाएगा, ठीक है, ऐसे एक दो तीन और फिर हो गया चार, हम्म, एक पीछे आएगा ना, तो जब पीछे आएगा इसको हम क्या करेंगे, इसको हम इधर ही लिखते हैं सिलिकॉन, ये हो गया, ठीक है। फिर ये जो सिलिकॉन है फिर जाके ये चारों के साथ और के साथ बॉन्ड बनाएंगे, ये जाके सिलिकॉन और के साथ बॉन्ड बनाएंगे, किसी और के साथ बॉन्ड बनाएंगे, किसी और के साथ बॉन्ड बनाएंगे, किसी और के साथ, ये ऐसे जाके बॉन्ड्स बनाते हैं। अब इस स्ट्रक्चर को देखें तो ये बिल्कुल वही स्ट्रक्चर है जो कार्बन का स्ट्रक्चर है तकरीबन, तो दोनों का स्ट्रक्चर सेम है, इसलिए जो MELTING POINT है सिलिकॉन का ज़्यादा है। डू यू अंडरस्टैंड? सिलिकॉन का MELTING POINT ज़्यादा है। ओके, एंड बाकी आपको पता चल गया जनाब की जो बा-, बाकी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है वही है कि भाई मेटल में क्या होता है, MELTING POINT, अ।
जो, जो मेटल्स हैं, जहाँ पर हम मेटल्स की बात करते हैं, मेटल्स, मेटल्स की हम बात करते हैं तो मेटल्स में हम दो चीज़ों को देखेंगे। नंबर वन, हम मेटालिक बॉन्ड को देखेंगे, मेटालिक बॉन्ड को, और दूसरा हम देखेंगे स्ट्रक्चर को, ठीक है। अब मैग्नीशियम में आप देखेंगे तो मैग्नीशियम उतना ज़्यादा नहीं है जितना कि हमने, हमें, हम एक्सपेक्ट करते हैं। और ये क्यों होता है? ये इसके स्ट्रक्चर की वजह से होता है, ठीक है। तो हमने कहा एक हमारे पास ये होता है, दूसरा स्ट्रक्चर होता है जो कि मेटालिक स्ट्रक्चर या स्ट्रक्चर इसको कहते हैं, एंड नंबर थ्री, इसके पहले हमने इसके बारे में बात की है कि तीसरा होता है चार्ज डेंसिटी। चार्ज डेंसिटी तो आपको पता है भाई कि मेटालिक बॉन्ड में दो चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। देखो, एक इसमें होता है इन्वॉल्व बाइंडिंग इलेक्ट्रॉन्स। क्या होता है? जो इलेक्ट्रॉन्स कितने, एक दो तीन इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं ना, तो बाइंडिंग इलेक्ट्रॉन्स इंक्रीजेज। इसमें दो चीज़ें होती है, एक होता है बाइंडिंग इलेक्ट्रॉन, तो बाइंडिंग इलेक्ट्रॉन जितने ज़्यादा होंगे, और दूसरा क्या होता है, न्यूक्लियर चार्ज, न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है। ये दो चीज़ें हो गई। एक क्या है, एक है, एक हो गया बाइंडिंग इलेक्ट्रॉन्स, दूसरे स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हेक्सागोनल या कोई स्ट्रक्चर होगा तो भाई क्या होगा, उसका MELTING POINT BOILING POINT उसके मतलब यानी जितनी क्लोज पैकिंग होगी उसका मतलब है कि वो उसका MELTING POINT BOILING POINT उतना ही ज़्यादा होगा। Charge density left right of course it increases, we talked about that. वही हम जाते हैं तो लेफ्ट राइट क्या होता है, चार्ज डेंसिटी इंक्रीज होती है। सिलिकॉन के बारे में मैंने बात की कि जब हम सिलिकॉन लेते हैं तो सिलिकॉन की मैंने डिटेल में आपको कहा कि सिलिकॉन में क्या होता है, ठीक है। एनीवेज हम कहते हैं ये तो हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट, तो ये भाई इसे आप पिक्चर चल रहे हैं, नहीं पिक्चर लेनी है या जो भी लेना है वो आप लें, टेक the photo, because हम अब ट्रेंडिंग की बात करते हैं इन द ग्रुप। ओके, अब आते हैं down the top to bottom, यानी डाउन द ग्रुप की हम बात करते हैं कि ग्रुप में क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं भाई दो किस्म के हमारे पास ग्रुप्स होते हैं। एक वो ग्रुप होता है जिसमें ग्रुप नंबर वन एंड टू है, जिसमें मेटल्स होते हैं, और दूसरा वो है जिनमें नॉन मेटल्स होते हैं, जैसे ग्रुप नंबर एट है, सेवन है, सिक्स है, इनमें नॉन मेटल्स होते हैं। नीचे मेटालिक करेक्टर ज़्यादा होता है और इसलिए, इसलिए हमने मेटालिक करेक्टर वाला जो लेक्चर था अलग रिकॉर्ड किया था। आपने वो मेटालिक करैक्टर वाले लेक्चर देखना है अगर आपको केमिस्ट्री स्ट्रॉन्ग करनी है। तो हम कहते हैं भाई दो किस्म के हमारे पास ग्रुप्स आते हैं, एक ग्रुप वो है जो ग्रुप नंबर वन टू है, दूसरा ये है ग्रुप नंबर सिक्स सेवन एट है। तो हम पहले इसकी बात करते हैं कि जो लैला ने किया था राशिद से फ्रॉड, तो वो फ्रॉड वाली कहानी भी करेंगे। तो ये फ्रॉडिया इधर देखिए कि जो लैला ने लाला ने किया राशिद से फ्रॉड, ये राशिद से फ्रॉड, ये भाई ये क्या था, उसने राशिद से फ्रॉड किया था, तो इसके बारे में बात करेंगे। और दूसरा क्या है हमारे पास, दूसरा सबसे पहले हम इनकी बात करते हैं, फिर दूसरा आता है हमारे पास कौन है, फिर दूसरा है बी ई यानी बेगम बैठा मांगे या बेगम मांगे, बैठा मांगी कायनात बाप राजी, ठीक है, बैठा मांगे कायनात बाप राजी। अच्छा, अब ये दो, ये तो अलग बात है, निमोनिक है, एक सीखने का एक तरीका है जो कि आपको याद होना चाहिए ये तरीका। लेकिन दूसरा हम आते हैं, ये मेटल्स है। मेटल्स में हम नीचे आते हैं ना, हमें पता है भाई यहाँ पर मेटल में मेटालिक बॉन्ड होता है। क्या होता है? Metallic bond. यहाँ पर क्या होता है, इनमें कोवेलेंट बॉन्ड होता है, लेकिन फ्लोरीन का दूसरी फ्लोरीन के साथ वंडरवाल फोर्स होगी, यानी एक फ्लोरीन है और दूसरे फ्लोरीन के साथ इंटरेक्ट करेगा, ये जो इंटरेक्ट करेगा ये वंडरवाल फोर्सेज होती है, यानी एक क्लोरीन है दूसरे क्लोरीन के साथ इंटरेक्ट करेगा तो क्या होगी, वंडरवाल फोर्सेस होगी। और ये दो पॉइंट्स हमने पढ़े हैं। हमने कहा था कि भाई कुछ चीज़ें जो कि इंपॉर्टेंट है वो क्या क्या है, जो कि जिससे हम MELTING POINT BOILING POINT को मालूम करते हैं, वो उसमें से हमने पहली बात की थी, आपको याद होगा हमने पढ़ा था मेटालिक बॉन्ड। क्या पढ़ा था? Metallic bond. दूसरा हमने पढ़ा था चार्ज डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी। तीसरा हमने पढ़ा पोलराइजेबिलिटी, याद है ना, ये तीन चीजें हमने पढ़ी हैं। अब यहां पर देखते हैं तो ये दो यहां पर वैलिड है। देखो यहां पर इसका साइज छोटा होता है, लैला का साइज बहुत छोटा होता है, ना का साइज बड़ा होता है, क्या का साइज यानी पोटेशियम का साइज उससे भी बड़ा होता है, रूबिडियम का साइज उससे भी बड़ा होता है, और सीजियम का साइज सबसे बड़ा होता है। साइज बड़ा होता है, ठीक है, क्योंकि शेल्स ऐड होते हैं। सेम is the case here कि लिथियम बीई से थोड़ा सा छोटा होता है, लेकिन इससे छोटा होता है, लेकिन मैग्नीशियम बीई से बड़ा होता है थोड़ा सा, फिर कैल्शियम उससे भी बड़ा होता है, इससे छोटा होता है, मतलब ये बड़ा होता है और इससे भी बड़ा होता है ऐसे। अब साइज बढ़ता है, जब साइज बढ़ता है ना तो मेटालिक बॉन्ड जो है ना वो वीक हो जाता है। हम कहते हैं डाउन द ग्रुप, ये बात याद रखना कि down the group metallic bond, metallic bond becomes weak, becomes weak down the group, down the group. नीचे जब हम आते हैं ना, नीचे जब हम आते हैं तो मेटालिक बॉन्ड क्या होता है, वो वीक होता है। अब आप कहेंगे सर ये तो कैसे वीक होगा, वो तो स्ट्रांग होना चाहिए। उसकी एक वजह है, देखो <clears throat> हम एक लेते हैं कोई भी, लिथियम है छोटा है इतना, तो इसके एक ही शेल है। मुझे बताओ अब ये प्रोटॉन जब इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, बाहर वाला कोई भी इलेक्ट्रॉन है, इधर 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 है, अट्रैक्ट करेगा, ये ज़्यादा इजीली अट्रैक्ट कर सकेगा या मैं रेडा कोई भी लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल बेरियम मैंने लिया, बेरियम जो है उसका न्यूक्लियस बड़ा है लेकिन उसका साइज भी बहुत बड़ा है, तो अगर यहाँ पर कोई इलेक्ट्रॉन है ये ज़्यादा अट्रैक्ट कर सकेगा। तो आप कहेंगे सर ये ना इसकी चार्ज डेंसिटी ज़्यादा है। चार्ज डेंसिटी का मतलब ये होता है, देखो चार्ज डेंसिटी का मतलब होता है जो न्यूक्लियस है ना, न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस बाहर के इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट कर सके, ये नहीं कर सकता उसी पावर के साथ, क्योंकि ये, ये जो न्यूक्लियस है ये बहुत दूर होता है। तो हम कहते हैं मेटालिक बॉन्ड कमजोर हो जाता है क्योंकि उसकी चार्ज डेंसिटी कम हो जाती है, क्योंकि the attraction between these, between the nucleus and the electrons which it attracts is less. ये जो, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो कम हो जाता है। नेक्स्ट आते हैं पोलराइजेबिलिटी। तो पोलराइजेबिलिटी के पॉइंट यहाँ पर वैलिड नहीं है, वो वहाँ पर वैलिड है। तो इसका मतलब ये हुआ कि metallic bond becomes weak down the group या वीकन्स डाउन द ग्रुप, तो ये कम होता है। इसलिए हम कहते हैं कि अगर मेटालिक बॉन्ड कम होता है तो हम कहेंगे melting point and boiling point decreases down the group. क्यों? क्योंकि मेटालिक बॉन्ड कमजोर होता है। समझ आइए बात हम अब गौर से देखना दोबारा, तो आप कहेंगे सर यस बिल्कुल ऐसा ही होता है कि अगर हम नीचे आते हैं तो नीचे क्या होता है, यहाँ ये होता है कि जो मेटालिक बॉन्ड है वो कमज़ोर होता है। तो जब मेटालिक बॉन्ड कमज़ोर होता है तो भाई हमें पता है कि charge density, metallic bond and number of electron. देखो एक तो होता है नंबर ऑफ बाइंडिंग इलेक्ट्रॉन, तो सब में बाइंडिंग इलेक्ट्रॉन सेम है क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर दो है। हम दोनों की बात करेंगे वो अलग बात है, यहाँ और यहाँ की बात करेंगे तो ग्रुप नंबर टू का MELTING POINT ज्यादा होता है ग्रुप नंबर वन से, लेकिन वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, राइट। यहाँ पर हम बात करते हैं down the group, down the group size बड़ा होता है, लेकिन ग्रुप नंबर टू में down the group melting point and boiling point decreases, लेकिन एक्सेप्शन है। यहां पर क्या है, एक्सेप्शन है। आपको पता है भाई exception is the beauty of chemistry, exception is the beauty of chemistry, ठीक है, exception is the beauty of chemistry. देखो हम आते हैं, हम कहते हैं भाई बी का MELTING POINT BOILING POINT बहुत हाई है, उसके बाद आते हैं तो मैग्नीशियम कमजोर हो जाता है, मतलब उसका बहुत डिफरेंस है। लेकिन यहां पर हम आते हैं तो फिर ज्यादा, फिर कम, फिर कम, फिर कम, लेकिन मैग्नीशियम सबसे कम है। अब क्वेश्चन ये है कि वाई। फिर हम कहते हैं दोनों का हेक्सागोनल, ये जो दोनों के स्ट्रक्चर है वो सेम होता है। देखो structure is very important, sorry एक स्ट्रक्चर मैं भूल गया, बाय मिस्टेक। ये फोर्थ नंबर पॉइंट स्ट्रक्चर।
मेटालिक स्ट्रक्चर या स्ट्रक्चर। अब आप कहेंगे सर ये क्यों? देखो BE is exceptional case. BE क्या है? बीई बजाते खुद एक एक्सेप्शनल केस है क्योंकि हम बार बार पढ़ेंगे। वो इसलिए एक्सेप्शनल केस है ना, बीई का साइज बहुत स्मॉल है, स्मॉल साइज, इसका साइज इतना छोटा है क्योंकि इसकी पीपी यानी पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होती है। ये पोलराइजेशन नहीं होती बल्कि पोलराइजिंग, पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होती है, और याद रखना इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़्यादा होती है। इसका मतलब ये हुआ कि भाई ये एक्सेप्शनल केस है, ये बॉन्ड स्ट्रांग बनाएगा, ये जाके क्या होगा, स्ट्रांग होगा, तो इसलिए ये ज़्यादा है। सेम इज द केस, अगर हम मैग्नीशियम आए तो मैग्नीशियम बड़ा है, उसमें वो प्रॉपर्टीज नहीं है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, पोलराइजिंग पावर या स्मॉल साइज का, तो इसलिए उस स्ट्रक्चर की वजह से इसका MELTING POINT सबसे कम हो जाता है। उसके बाद आते हैं एफसीसी यानी फेस सेंटर्ड है, ये सी ए एन एस आर और ये दोनों बी सी सी है, तो इसी वजह से हम आते हैं भाई, बाकी हमें रीजन पता है, डाउन द ग्रुप आएंगे, साइज बड़ा होगा, स्ट्रक्चर चेंज होता है, तो इसी वजह से MELTING POINT BOILING POINT decrease होता है। लेकिन यहाँ पर हमारे पास एक्सेप्शनल केस कौन है? एक्सेप्शनली हाई बीई है और एक्सेप्शनली लो मैग्नीशियम है। समझ आ रही बात? Exceptionally <coughs> low MELTING POINT, sorry, exceptionally हम ये कहेंगे यहाँ पर क्या है, एक्सेप्शनली लो MELTING POINT और एक्सेप्शनली हाई MELTING POINT। गौर से देखना। अब आते हैं जनाब नेक्स्ट की तरफ। हमने कहा भाई ये तो हमारे पास ये हो गया, लेकिन आते हैं कि अगर हमारे पास ये मेटल्स नहीं है, ये नॉन मेटल्स है, if the given is not metal but this is non metal. अब हम यहाँ क्या देखेंगे, यहाँ हम साइज को देखेंगे। यहाँ पर हम किसको देखेंगे, साइज। अभी हम यहाँ कहेंगे ना, size increases, MELTING POINT increases and BOILING POINT increases. आप कहेंगे सर ये तो अजीब सी बात है, यहाँ पर हम साइज इंक्रीज हुआ तो MELTING POINT BOILING POINT कम हुआ, लेकिन ये तो मेटल में है, इसका मतलब मेटल और नॉन मेटल में ट्रेंड उल्टा है, साइज का, साइज का ट्रेंड उल्टा है। इसका मतलब ये हुआ कि हमने क्या करना है, हमने ये देखना है भाई कि MELTING POINT and BOILING POINT का साइज उल्टा है। यहाँ पर देखो, मैंने आपको यहाँ पर बताया कि साइज इसका छोटा, इसका साइज बड़ा, इसका साइज बहुत बड़ा और आयोडीन का साइज बहुत बड़ा है। अब अगर हम ये करते हैं ना, एक और फ्लोरीन यहाँ पर आता है, हम यहाँ पर एक और फ्लोरीन लाते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये क्लोरीन है, यहाँ ब्रोमीन है और यहाँ आयोडीन है। देखो अगर इसके इलेक्ट्रॉन और इसके इलेक्ट्रॉन दोनों के सबके आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन है, सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स सब में वे-, सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है। इलेक्ट्रॉन जो आउटर मोस्ट में है वो सात है सब में, हर एक में सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है।
हर एक में सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। ले यहाँ भी सेवन, यहाँ भी सेवन, लेकिन देखो ये इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे को रिपेल करते हैं। फॉर एग्जांपल ये भी रिपेल करते हैं, सब रिपेल करते हैं, ये सारे इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को रिपेल करते हैं। देखो गौर से मेरी बात, ये रिपेल करेंगे तो ये तो इतना सा है, इतना सा है, तो ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएंगे, जगह नहीं है ना। इतना है, सात इलेक्ट्रॉन है, इतना सात इलेक्ट्रॉन तो एक तरफ जा सकते हैं ना थोड़ा सा। अगर हम इसको देखें और इसको देखें तो हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन सारे एक तरफ आ जाते हैं, इस तरफ आएंगे तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा डिस्टॉर्ट हो जाएगा, इसको हम कहते हैं डिस्टॉर्शन। तो जब डिस्टॉर्शन होती है, यानी the amount, the value of distortion हम कहते हैं, उसको हम कहते हैं पोलराइजेबिलिटी। क्या कहते हैं? पोलराइजेबिलिटी। यानी polarizability, polarizability is directly proportional to, ये मैं इसे लिखूं, polarizability is directly proportional to distortion. क्या? Distortion, and that is directly proportional to melting point and boiling point. मतलब क्या हुआ? मतलब ये देखो, नॉन पोलर, नॉन पोलर का मतलब कोई पोल नहीं है, लेकिन देखो सारे इलेक्ट्रॉन एक तरफ आते हैं और इसका साइज ऐसे हो जाता है, तो इसका मतलब है कि पॉजिटिव इधर, नेगेटिव इधर। अब ये जो इनके इलेक्ट्रॉन जो एक तरफ आते हैं ना इधर, ये, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, and there is an attraction here, and there is an attraction here, लेकिन यहाँ पर अट्रैक्शन बहुत कम होती है। अब आयोडीन की बात करते हैं, यहाँ पर अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन एक तरफ आ जाते हैं, प्लस इधर और इसके भी प्लस इधर, और सारे इलेक्ट्रॉन इधर आ जाते हैं, तो इसका स्ट्रक्चर भी ऐसा होगा। यहाँ पर polarizability is maximum, polarizability is maximum, यहाँ पर पोलराइजेबिलिटी मैक्सिमम है, सबसे ज्यादा है, इसलिए आयोडीन का जो MELTING POINT है ना 184 है, यहाँ पर minus one eighty eight point one है। इसका मतलब इतना डिफरेंस क्यों आया? तो साइज की वजह से, पोलराइजेबिलिटी की वजह से, इलेक्ट्रॉन की डिस्टॉर्शन की वजह से। जब डिस्टॉर्शन जितनी ज्यादा होगी पोलराइजेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी, और जितनी पोलराइजेबिलिटी ज्यादा होगी उतना MELTING POINT BOILING POINT ज्यादा। That's what the point is. You understand? So this was all about कि भाई मेटल का और नॉन मेटल का जो ट्रेंड है वो बिल्कुल अपोजिट है, और यहाँ पर साइज बड़ा होगा तो MELTING POINT, BOILING POINT कम होगा, यहाँ पर साइज बड़ा होगा MELTING POINT BOILING POINT ज्यादा होगा। And that is what the case is. I am sure कि ये आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई मसला है तो भाई अली सुदैस आपके लिए हाजिर है। Ali coaching academy dot com पे आप जाएं, यहाँ पर, अ, आप कुछ भी लिख सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, and we are always here for you. अगर आप हमारे साथ, अ, प्राइवेट लाइव सेशन लेना चाहते हैं या हमारे साथ ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं या कहीं भी एमसीक्यूज में मसला है और आप अपने एमसीक्यूज का मसला हमारे साथ किसी भी कंसर्न टीचर के साथ हल करना चाहते हैं, we are always here for you. तो वही आप हमारे साथ कंटैक्ट कर सकते हैं at Ali coaching academy dot com या हमारे इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, जहां आपकी मर्जी, या YouTube specially Ali series books by S A यहाँ पर, या three four five four five eight six zero two one पे मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ, नई कंसेप्ट के साथ, नई आइडियाज के साथ, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के साथ।